Hello दोस्तों, ओल्ड मॉन्क्स में स्वागत है आपका। एक इंटरेस्टिंग ऐसा कुछ मुझे you know notice हुआ है uh, जो मैं आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगा। हाल ही में एक कॉल आया था मुझे और he the student was from U P, U P Public Service Commission का प्रिपरेशन कर रहा है वो स्टूडेंट। तो उसने मुझे कुछ सवाल किए कि सर आप कैसे पढ़ाते हो ये सब वगैरह वगैरह, वो सब बातें हो चुकी। लेकिन हमारा जब डिस्कशन आगे बढ़ा, वो काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें कर रहा था, बता रहा था देश के बारे में, उसके विकास के बारे में। तो मैंने पूछा आपको कि उनको कि बोला यार एक बात बताइए, यूपी के कई सारे स्टूडेंट मुझ मुझ तक पहुंच रहे हैं, आप ये ये, ये कर रहे कि सर आप फिलोसॉफी का गाइडेंस दो हमें, हमें एग्ज़ाम है शायद मेंस भी है उसकी अभी। और मैंने पूछा कि यार इतना कभी मैंने you know U P P S C का ऐसा ये नहीं देखा था कि इतना टाइम पे हर चीज़ हो रही है, हर बार कभी ना कभी पोस्टपोन ही हो जाएगा, कैंसिल ही हो जाएगा, फिर फर्जी कुछ तो you know there were many such malpractices used to happen in the earlier days. तो you know U P S C पढ़ने वाले बच्चे बड़े डिप्लोमेटिक होते हैं और वो ट्राई करते हैं कि वो डिप्लोमेसी वो मेंटेन करे अपने स्वभाव में। और वो एक कहते हैं ना Neutral वाला कंसेप्ट जो होता है आजकल के सिविल सर्विस एस्पायरेंट में ज़्यादातर दिखने का, हम ये वो महसूस करने का प्रयास करते हैं कि मैं Neutral हूँ, I am not you know bias to anything. तो कभी कभी वो अपने देश के लिए भी नहीं खड़े हो सकते, ऐसा कुछ कभी कभी नज़र आता है। लेकिन फिलहाल अगर इंटरव्यू की बात करें तो वो कहेंगे कि हाँ सर हम you know I A S इसलिए बनना चाहते हैं ताकि हम देश की सेवा करें। हालांकि देश की सेवा कितनी हो सकती है आई ए एस बनने के बाद वो आई ए एस ही जानते हैं और शायद आप लोग भी पढ़ के लिख के ये बात को समझते हो। एनीवे, तो टॉपिक वो था कि उस स्टूडेंट को मैंने पूछा कि फिर आपको क्या, what is your expression about this you know recurrent changes happening in the U P P S C क्या। तो उसने कहा कि सर एक नोटिस किया हमने कि उस पर जो भी आदमी बिठाया गया है तो वो बड़ा ही significant, you know he is like a good planner और टाइम पे चीज़ें एग्जीक्यूट करता है, टाइम पे फिनिश करता है, रिजल्ट्स भी टाइम पे लगाता है, एग्जाम्स भी टाइम पे लेता है और हर चीज़ मानो इतनी सही तरीके से हो रही है कि we are very happy. तो मैंने जस्ट उसको पूछा, now you know out of curiosity this happens because we are all around the elections you know going on around the five states in India. तो कहीं ना कहीं अंदर से निकल के आ जाता है कि what do you think कि Yogi Adityanath is a good person as a administrator, as a you know you know C M of the state. तो सर वो उसके बारे में मैं सर वो कुछ कमेंट नहीं करना चाहूँगा। मैं अगर आप पूछते हो तो मैं सिर्फ इस के बारे में बताना चाहूँगा कि उसने जो आदमी रखा है वहाँ पे वो बहुत ही बढ़िया आदमी रखा है जो टाइम पे चीज़ें कर रहा है। You know this is diplomacy. हम एक तरफा एक चीज़ मान्य करते हैं कि कोई दिक्कत नहीं है कि फॉर एग्जांपल अगर वो वहाँ पे जो बैठा हुआ आदमी काम कर रहा है, अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं, हम सारी चीज़ों को अच्छे से जानते हैं कि इन सब के पीछे के रीजंस कौन है, यानी कोई अपॉइंटमेंट कहीं की जाती है, जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है। हम देखते हैं कि ये सारी जो एग्जीक्यूटिव डिसीजंस होते हैं they are taken in just with the responsibility of the their leader of the opposite leader of the person in the power, that is chief minister.
They are taken in the name of a governor, but although हम जानते हैं कि real power lies in the hands of a chief minister. हम इतना होने के बावजूद भी हम अपने इस नेचर में ये कंसिस्टेंटली मेंटेन करना चाहते हैं कि मैं योगी आदित्यनाथ को ओपनली सपोर्ट तो नहीं करूंगा, लेकिन कहीं ना कहीं पे उन्होंने जो अपॉइंट किया व्यक्ति है उस पर मैं कहीं ना कहीं पे कहूंगा कि वो अच्छा काम कर रहा है। Indirectly I am not going to admit कि योगी आदित्यनाथ अच्छा काम कर रहे हैं। यानी कहीं ना कहीं पे ये डिप्लोमेसी, ये जो स्वभाव हम इस सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस में देखते हैं कि अंदर ही अंदर ये बढ़ते रहता है और हम इसको ग्रो करना चाहते हैं, because वो जो ब्यूरोक्रेसी का एटमॉस्फेयर है पूरे देश में वो इसी तरह से है कि you try to remain neutral. यानी जो गवर्नमेंट पावर में आए आप उसके साथ चल दिए, जो गवर्नमेंट पावर से निकल गई फिर जो नेक्स्ट गवर्नमेंट आई आप उनके एजेंडा उनके नैरेटिव्स के साथ चल दिए। यानी कहीं ना कहीं पे आपका इस देश के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है ये अगर हम क्लियरली एक्सप्रेस भी अगर नहीं कर पाते हैं तो हम you know what kind of people we are. यानी हम अगर कई बाहर के देशों में देखते हैं कि लोग अगर अपने देश के लिए कुछ करते हैं, बोलते भी है, तो उसको बहुत सम्मानित किया जाता है, उनको बड़ा you know respect से ट्रीट किया जाता है। लेकिन हमारे देश में कभी कभी ये Neutral का जो एजेंडा है वो कई बार इतना बायस्ड और डाइसी और डिप्लोमेटिक लगता है कि सही में समझ में नहीं आता कि एग्जैक्टली ये देश के लिए ही कर रहे हैं या किस स्वार्थ के लिए कर रहे हैं। तो ये बस आप तक पहुंचाना चाहता था कि ऐसे हम अगर डिप्लोमेटिक नेचर बनाना स्टार्ट करें तो शायद हम अपनी असली पहचान को नहीं जान पाएंगे। फिर भगवत गीता ही क्यों ना पढ़ लो या फिर आप और कुछ ग्रंथ क्यों ना पढ़ लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, because certainly we are sticking to that ideology कि मैं Neutral शो करूं, मैं अपनी पर्सनालिटी को बायस ना शो करूं, किसी भी पर्टिकुलर एजेंडा के इसमें मैं ना पकड़ा जाऊं, और जहां पे मेरा जो क्लियर कट ओपिनियन है वैसे का वैसा लोगों को दिखाई दे और मुझे कोई इसमें पकड़ ना ले। तो मुझे एक बात का सवाल मैंने उसे पूछा कि योगी आदित्यनाथ को सपोर्ट करने से आप हिंदू राष्ट्र को सपोर्ट कर रहे हो, ऐसा कुछ आपको डर लगता है? तो बोला कि सर क्यों हम उस चक्कर में पड़ते हैं ना। यानी देखिए कि एक वोट करने वाला कैंडिडेट जो देश के एक इतने बड़े सिविल सर्विस एग्जामिनेशन को क्रैक करने की पूरी मंशा रखता है और आगे जाके एक ऑफिसर बन के देश की सेवा करने का अपने अंदर एक विश्वास रखता है, और उसके ओपिनियंस में भी अगर हमें क्लैरिटी नहीं नज़र आती है तो समझ सकते हैं हम कि देश की ब्यूरोक्रेसी फिर किस प्रकार से काम कर सकती है। Because हर बार अगर आप ये कहोगे कि इसी तरीके से, मैंने कई सारे आई ए एस ऑफिसर्स को भी सुना है, आ, कई सारे अपने इकोनॉमिक एडवाइजर्स से भी मेरी बातचीत हुई है, जिससे मैंने ये निष्कर्ष निकाला है कि why most of the I A S officer are like fearing to directly support these people.
क्या दिक्कत होती है? तो उनका ऑब्जर्वेशन ये था कि हम क्लियरली बोल नहीं पाते कि इनमें अच्छा क्या है। जो न्यूज़पेपर में कहीं ना कहीं आता है या नैरेटिव्स बनाए जाते हैं, हम उसी को सत्य मान के चलते हैं और हमें ऐसा लगता है कि बस उतना बोल देने से हम हमारा काम हो जाएगा और हमें किसी भी कॉम्प्लेक्स में पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं, जिसको हम कहते हैं ना कि अननेसेसरी जोन। डिबेट में क्यों आए, क्यों कोई लोग आपकी चर्चा करें, आप अपना काम करते रहिए, शांत रहिए, बढ़िया ज़िंदगी चलते रहने दीजिए। कोई कहाँ आता है कहीं से चले जाता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है हमें। अगर ये हम स्वभाव रखते हैं आने वाले जनरेशन्स में, जो कि सिविल सर्विसेज एग्जाम क्रैक करके आई ए एस बन के आ, कुछ अच्छा काम करने का प्रयास करेंगे, उनमें ये ये कॉन्फिडेंस कहाँ से बिल्टअप होगा? कैसे उनमें वो पॉलिसी के लिए एक पूरा झोंक देने की इच्छा होगी कि मैं किसी के अपलिफ्टमेंट के लिए प्रयास करूं। इसीलिए हम देखते हैं कि इतने सारे आई ए एस, पाँच हज़ार लगभग आई ए एस पूरे देश में है, उससे ज़्यादा, लेकिन हम किसी आई ए एस ऑफिसर्स को जानते हैं जो outrightly like you know bureaucrat काम कर रहे हैं, लेकिन हम ज़्यादातर उनके स्वभाव में या उनके इस बर्ताव में हम ये नेचर रिफ्लेक्ट हुए देखते हैं कि हम किसी की साइड नहीं लेंगे। We will you know remain in that particular domain of a neutral without being biased toward anything. अरे बायस्ड का सवाल ही नहीं होता। ये नैरेटिव्स डेवलप किए जाते हैं जिसका हम आधार मान के ये बोलना स्टार्ट कर देते हैं कि हाँ ये व्यक्ति है, ये पर्टिकुलर एजेंडा के लिए काम कर रहा है, तो डेफिनेटली हर कोई एजेंडा के लिए काम करता है ना, शायद वो कितने ही छुपे क्यों ना हो, लेकिन अगर आपको जिस दिन वो पता चल जाएंगे कि उनके नैरेटिव्स और एजेंडा क्या थे, तब आपको शायद उनकी असलियत पता चली जाएगी। लेकिन उस वक्त तक शायद बहुत लेट हुआ होगा कि आप कुछ कर पाओ उसमें। इसीलिए जो क्लियर है, ट्रांसपेरेंट है, जिसको बोल के समझा जा सकता है और जो अपने इस देश की मिट्टी से जुड़ा हुआ है, उसमें क्या प्रॉब्लम है आपको? थोड़ा सा हमने इस पे मंथन करना चाहिए और इस पे इंट्रोस्पेक्ट करके आने वाले हमारे भविष्य के लिए देश के, और ना ही सिर्फ मैं आ, हमारे इंटर रिलेशंस की बात कर रहा हूँ, मैं अपने पूरे देश के रिफ्लेक्शंस की बात कर रहा हूँ, जो आपके एक ओपिनियन से बहुत मैटर करता है मेरे दोस्त। इसलिए थोड़ा सा विचार करिए, विमर्श करिए और अपने ओपिनियंस को स्ट्रांग बनाइए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।